हेलो दूस्तों बंस अगिन बेरी विडियो एंड इन इस वीडियो आइम गोई टो डिसकास अब आउट यह फॉस्ट दे ओफ कॉलेज और जिसको हम सब जानते हैं और जिसको हम सब जानते हैं ओरिंटेशन दे के नाम से अब स्टार्टिंग में मैं जब कॉलेज में आया था मैं तो गुजराती मेडियम से बेलाओं करता हूँ तो मेरे लिए तो यह वार्ड प्रोनाउंस करना और यह वार्ड को याद रखना ही बहुत टफ हो गया था ओरिंटेशन इसका मतलब क्या होता है इसमें आपको मतलब सब कुछ समझाया जाता है कॉलेज के बारे में आपको यहाँ पर कॉलेज के बारे में गाइड किया जाता है और सारे फेकल्टी को आपके बारे में यहाँ पर गाइड किया जाता है मतलब यह आप एक दूसरे साम गरवाया जाता है, पूरी college है, starting में यहाँ पर college के HODs आएंगे, college के principal आएंगे, उसके बाद HOD आएंगे, उसके बाद सारे faculties आएंगे, आपको बताएंगे कि हमारे यहाँ यह खासियत है, यह advantages है, इतने अच्छी अच्छी companies आती है, इतना अच्छा infrastructure है, फिर दोपर में कुछ snacks organized किये होंगे, तो आपको snacks मिलेंगे, उसके बाद यहाँ पर जैसे ही orientation खतम होता है, तो आपको पूरा campus का tour करवाया जाएगा, और जिसके अंदर यहाँ पर आपको introduce करवाया जाता है, अब यह क्यों होता है, ताकि आप जो है, आपकी faculty के साथ, अच्छे से well connect हो जाए, from the very first day, तो यह generally purpose होता है, orientation day गा, आपकी जो भी सवाल है, आप वो है, orientation day के अंदर, first day of college के अंदर पूछ सकते हो, कि जिसके अंदर यहाँ पर, आपके सारे सवाल से, वो यहाँ पर faculties है, वो answer करेगी, starting के first two days में, यहाँ पर आपको कुछ भी पढ़ा है, नहीं जाएगा, आपको कुछ भी पढ़ना नहीं होता है, आपको सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर क्या करना आपको स्टार्टिंग के दो दिन में कुछ भी पड़ा ही नहीं करनी होती है, ठीक है, तो यह है पूरा का पूरा orientation पर वीडियो, अब यहाँ पर orientation कौन से डे पर होने वाला है, कौन सी डेट पर होने वाला है, यह आपको college को ही पूछना होगा, क्योंकि वह ही यहाँ पर answer कर सकते हैं, ठीक है, so yeah, that's it for today's video, thank you very much for watching this video, if you have any doubt, then ask me in the comment section, thank you, bye-bye